गाइज यदि आपका mobile hack हो जाता है या मोबाइल फ़ोटो, WhatsApp, Facebook सारा अकाउंट आपका hack हो जाता है तो उसे कैसे ठीक करें। हाँ गाइज, वीडियो बहुत ही मोस्ट होने वाली है, वीडियो को ज़रा ध्यान से देखना है। गाइज कि कोई भी अकाउंट आपका hack हो चुका है तो कैसे ठीक करें उसे। गाइज यदि ये सेटिंग आप अपने मोबाइल पर कर लेते हैं तो आपका अकाउंट कोई नहीं hack कर सकता, आपका मोबाइल कोई hack और ट्रैक नहीं कर सकता। तो गाइज जान लेते हैं कौन कौन सी सेटिंग है। गाइज अब कैसे check Karen आपका phone hack To nahin hai। Guys यहाँ पर पहले आपको आ जाना है कॉल सेटिंग पर, यानी डायल पैड पर आना है। अब गाइज कैसे check Karen आपकी कॉल किसी ने hack तो नहीं की है। गाइज कभी-कभी ऐसा होता है आप कॉल करते हैं और दूसरे के पास नोटिफिकेशन जाता है, मैसेज भी जाता है, इससे पता चल जाता है ये बंदा इससे कॉल कर रहा है या बंदी कॉल कर रही है, यानी आपके फ्रेंड या गर्लफ्रेंड कोई भी हो सकता है, वो भी उसका भी कॉल hack हो सकता है। गाइज तो कैसे check Karen कि मेरा phone hack तो नहीं, यानी मेरी कॉल तो hack नहीं है। तो इसे check करने के लिए गाइज आपको आना है अपने डायल पैड पर आना है, स्टार प्रेस करना है, star hash six two hash कर देना है। गाइज करने के बाद यहाँ पर ओके कर देना है कॉल पर। करने के बाद यहाँ पर कुछ लोड लेगा, यहाँ पर आपको मैसेज देखने को मिलेगा। इस तरीके से देख सकते हैं कॉल फॉरवर्ड not forward, यानी आपका अकाउंट यानी कॉल hack नहीं है। यहाँ से इस तरीके से चेंज check कर सकते हैं। अब गाइज यदि आपका hack है, यदि hack होगा तो hack लिखा आ जाएगा, फॉरवर्डिंग लिखा हुआ आ जाएगा, उस पर नंबर लिखे हुए आ जाएंगे। तो उसे कैसे डीएक्टिवेट करेंगे, उसे कैसे हटाएंगे यदि कॉल आपकी फॉरवर्ड है, hack है तो। इसे करने के लिए आपको डबल हैच कर देना है, सिक्स टू हैच कर देना है। गाइज यहाँ पर वीडियो को ज़रा ध्यान से देखना, यदि वीडियो आपने मिस कर दी तो फिर आपको कुछ नहीं सीखने को मिलेगा। काफ़ी मोस्ट सेटिंग है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर देखना। यदि पूरा वीडियो देख लेते हैं तो आपका कोई भी अकाउंट नहीं hack होगा। तो यहाँ पर आपको जैसे आपकी कॉल और कॉल फॉरवर्डिंग की गई है आपके फ़ोन पर, आपकी कॉल hack है तो आपको डबल हैच सिक्स टू हैच कर देना। करने के बाद इसे ओके कर देना है गाइज। अब करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कॉल फॉरवर्डिंग इरेज सक्सेसफुल, यानी यदि hack होगी तो हट जाएगी ये सेटिंग करने से गाइज। अब यहाँ पर बात करते हैं गाइज दूसरे सेटिंग की, आपका WhatsApp अकाउंट तो नहीं hack है। कई बार ऐसा होता है आपका फ्रेंड्स या गर्लफ्रेंड या कोई घर का सदस्य आपके अकाउंट को hack कर लेता है या आपका आपके पूरे फ़ोन को पूरा hack कर लेता है, आपकी कॉल, फ़ोटो, वीडियो, मैसेज सारा कुछ hack करके अपने फ़ोन पर देखता रहता है, चलाता रहता है। तो कैसे check Karen आपका WhatsApp तो कहीं hack नहीं है। हाँ, काफ़ी मोस्ट सेटिंग है गाइज, क्योंकि बहुत परेशानी आ रही है। WhatsApp काफ़ी लोगों को hack हो जाता है और उनको पता भी नहीं चलता और उनका पर्सनल चैट, डॉक्यूमेंट्स, फ़ोटो देखते रहते हैं और उन्हें ब्लैकमेल करते रहते हैं। तो कैसे check Karen कि WhatsApp hack तो नहीं है, यदि hack है तो उसे कैसे ठीक करें।
तो आपको आ जाना है गाइज व्हाट्सएप पर आ जाना है। व्हाट्सएप पर आने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर आना है। यहाँ पर आपको मिलेगा न्यू वेब की सेटिंग गाइज। तो यहाँ पर जिसके फ़ोन पर न्यू वेब ना मिले देखने को, तो यहाँ पर उनके फ़ोन पर मिलेगा लिंक डिवाइस का ऑप्शन। गाइज लिंक डिवाइस यहाँ पर देख सकते हैं, link device use WhatsApp in the device, यानी आपके व्हाट्सएप को कोई दूसरा कोई तो यूज नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर से आपको देखने को मिल जाता है लिंक डिवाइस। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। यदि आपके फ़ोन को किसी ने व्हाट्सएप को hack किया होगा तो यहाँ पर से देखने को मिल जाता है। अब देख सकते हैं मेरा WhatsApp hack नहीं है तो यहाँ पर कुछ नहीं शो हो रहा है। यदि hack हो तो आपको व्हाट्सएप डिलीट कर देना है, दूसरा व्हाट्सएप आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ से यदि जिस अकाउंट पे आपको यानी जिस फ़ोन पे आपका व्हाट्सएप अकाउंट लॉगिन होगा तो वहाँ पर ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर उस डिवाइस का नेम देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी कमाल की सेटिंग है, आपको डेफिनेटली ये सेटिंग पता होनी चाहिए और करके रखना चाहिए। अब बात करते हैं गाइज आपका Facebook account. Facebook Facebook account तो hack नहीं है गाइज। हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है आपके नाम से कोई दूसरा फेसबुक अकाउंट बना कर रखता है और आपके अकाउंट को वो अपने फ़ोन पर चलाता है, गंदी गंदी पोस्ट करता है, गंदे चैट करता है, अपने आपके दोस्तों से बात करता है। तो इस तरीके से आपको काफ़ी दिक्कत परेशानी हो जाती है और आपको ब्लैकमेल भी करता है। तो आप अपने फेसबुक अकाउंट को कैसे हट, यानी अकाउंट को hack है तो उसे कैसे बचाएं, hack hone se Kaise bachayen और यदि hack है तो उसे कैसे ठीक करें। तो गाइज आपको आ जाना है अपने फेसबुक पर आ जाना है। गाइज फेसबुक पर आने के बाद यहाँ पर इस तरीके से आपको मिलेगा, नीचे थ्री डॉट पर आना है गाइज। थ्री डॉट पर आने के बाद यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी पर जाना है गाइज। सेटिंग एंड प्राइवेसी पर जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर देख सकते हैं पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर जाना है गाइज। जाने के बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग देखने को मिलेगी वेयर you login in, यानी आपका अकाउंट किसमें लॉगिन है, आपका फेसबुक अकाउंट किस किस मोबाइल पर लॉगिन है। यहाँ पर देख सकते हैं लॉगिन चेंज, चेंज फॉरवर्ड, यहाँ पर कोई ऐसा अकाउंट नहीं है जि, जिस पे मेरा अकाउंट लॉगिन, लॉगिन हो फेसबुक, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं यदि लॉगिन होगा तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं where is login in see all पर आपको प्रेस कर देना है। इससे ये होगा कि जितने अकाउंट पर आपका मोबाइल लॉगिन होगा, आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन होगा, सारा को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको लॉग लॉग आउट भी कर लेना है या डिलीट भी कर सकते हैं इस तरीके से।
तो ये मेरा ही अकाउंट है, इसे मैं रहने देता हूँ। तो आपको यदि कोई अकाउंट समझ में आए तो आपको लॉग लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट लॉग आउट करने के बाद आपको अपने फेसबुक का पासवर्ड चेंज कर देना है गाइस। फेसबुक का पासवर्ड चेंज करने के बाद आपको दूसरा फेसबुक डाउनलोड कर लेना है और वही पासवर्ड डालकर रीओपन कर लेना है। तो काफ़ी कमाल की सेटिंग है, आपको ये करके रखना चाहिए और पता भी होनी चाहिए कि आपका यदि फेसबुक अकाउंट हो hack हो रखा है, कोई hack कर रखा है या hack है, तो यहाँ से आप चेक करके चेंज भी कर सकते हैं, अपने अकाउंट को सेफली बचा कर बचा सकते हैं। तो अब यहाँ पर बात करते हैं गाइज आपके जीमेल, जीमेल तो hack नहीं है गाइज, आपकी Gmail photo video my activity ये सेटिंग यदि आपके फ़ोन पर है, hack है, तो आपका सारा कुछ, आपकी कॉल फोटो वीडियो गैलरी सारा कुछ आप वो अपने मोबाइल पर देखेगा जो बंदा आपने आपके फ़ोन को hack किया है। तो ये सेटिंग आपको काफ़ी ध्यान से देखना है गाइज। यदि ये सेटिंग पूरी कर लेते हैं तो आपके फ़ोन को डेफिनेटली कोई नहीं hack कर सकता है गाइज। तो कैसे चेक करें, आपको आ जाना है अपने किसी एक ब्राउज़र पर आना है, ब्राउज़र पर सर्च करना है जीमेल गाइज। यहाँ पर जीमेल इस तरीके से आपको सर्च करना है गाइज, आपको डेस्कटॉप पर ओपन करना है। तो इस तरीके से चलते हैं, जीमेल आपको सर्च कर लेना है गाइज। जैसे ही जीमेल सर्च करेंगे तो इस तरीके से ओपन होगा। जीमेल पर जाना है गाइज। जीमेल पर जाने के बाद आपको इसे बीटा वर्जन पर कर लेना है, डेस्कटॉप टाइप पर गाइज। डेस्कटॉप टाइप पर आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से डाउनलोड, डाउनलोड लेगा तो काफ़ी छोटा-छोटा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको आ जाना है गाइज, थ्री डॉट पर आ जाना है यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको जहाँ पर आपका अकाउंट लॉगिन है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं आपके जीमेल का यहाँ पर डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर छोटा-छोटा से लिखा हुआ आ जाएगा तो आपको डिटेल पर प्रेस करना है गाइज। डिटेल पर प्रेस करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपके जीमेल यानी आपको phone hack है, कहाँ पर hack है, आपके यानी आपके डिवाइस का लॉगिन फ़ोन यानी जिसने आपका अकाउंट लॉगिन किया है अपने डिवाइस पर वो कहाँ पर है, कितने टाइम है, कितनी दूरी पर है, यहाँ पर सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। आईपी एड्रेस यहाँ पर ये जान लीजिए आपके आईपी एड्रेस सेम है तो ठीक है, यदि आपके आईपी एड्रेस दो से तीन हैं ठीक है, या दो तीन से ज़्यादा है नहीं मिल रहे हैं तो ये मान लीजिए आपका पूरा phone hack है। तो इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं जीमेल आईडी का पासवर्ड। तो यहाँ पर से आपको सारा कुछ देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पर से कहाँ कहाँ आपके फ़ोन को ट्रैक किया जा रहा है, hack किया जा रहा है आईपी एड्रेस के थ्रू। यहाँ पर देख सकते हैं लोकेशन आईपी एड्रेस।
इस तरीके से आपको चेक करने को मिल जाता है और यहाँ पर देखने को भी मिल जाता है कौन कौन सी ऐप यहाँ पर, यानी कौन कौन से फ़ोन पर लॉगिन है, किस फ़ोन के आईपी एड्रेस पर लॉगिन है। तो यहाँ पर मेरे में कोई नहीं है तो यहाँ पर कोई रहने देते हैं, मेरा फ़ोन एकदम सिक्योर है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं सिक्योरिटी चेकअप भी लिखा हुआ है। तो काफ़ी कमाल का मेथड है यहाँ पर। यहाँ पर देख सकते हैं your device one side in device, यानी ये मेरे मेरा अकाउंट एक ही फ़ोन पर डिवाइस लॉगिन है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आप अपने जीमेल को भी चेक कर सकते हैं। अब गाइज बात करते हैं कि आपके माई एक्टिविटी, यानी आपके फ़ोटो और वीडियो को कोई आपके मोबाइल की फ़ोटो वीडियो सारा कुछ अपने मोबाइल पर देख रहा है। कोई जैसे आप किसी को फ़ोटो भेजते हैं, कोई वीडियो भेजा, ये सब तरीके से वो आपके फ़ोन को hack करके अपने मोबाइल पर देख रहा है, तो आपके आपको ब्लैकमेल कर रहा है। तो कैसे बचेंगे कि आपका पूरा अकाउंट hack ना हो पाए? तो गाइज ये सब चेक करने के लिए आपको आ जाना है, आपको आ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पर आ जाना है। गाइज सेटिंग पर जा आने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा गूगल का ऑप्शन से, यहाँ पर गाइज गूगल का ऑप्शन से मिलेगा, गूगल सेटिंग पर जाना है। गाइज गूगल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको शेयरिंग डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, शेयरिंग डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग एंड गूगल ऐप, यहाँ पर सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा कि किस जरिए से आपका phone hack है। यहाँ पर तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है कनेक्टेड डिवाइस ऑप्शन, सारा कुछ देखने को मिलता है। तो गाइज यहाँ पर इस तरीके से आपको, और यहाँ पर आपको एक सेटिंग बताऊंगा। तो गाइज यहाँ पर सारी सेटिंग काफ़ी मोस्ट है। यहाँ पर यहाँ पर जो जो आपको सेटिंग करके रखना चाहिए, यहाँ पर देख सकते हैं device sharing, find my device, mobile and data messaging, personal control, personal safety, यहाँ पर पर्सनल सिक्योरिटी, यहाँ पर पर्सनल सेफ्टी, ये सेटिंग भी आपको ऑन करके रखना चाहिए हमेशा। तो गाइज आप चेक करेंगे नीचे की आपका किस डिवाइस लॉगिन है, यहाँ पर कौन कौन सा डिवाइस लॉगिन है, तो सारा कुछ चेक करने के लिए आपको सेटिंग फॉर गूगल ऐप पर आना है। Guys setting for Google app पर आना है। अब यहाँ पर आपको मिलेगा कनेक्टेड ऐप, यहाँ पर यानी किस ऐप के थ्रू आपका अकाउंट hack किया गया है। यहाँ पर ऐप जो छिपे होते हैं, काफ़ी लोग ऐसे होते हैं कि कोई ऐप डाउनलोड करके आपके मोबाइल पर छिपा देते हैं, तो यहाँ पर वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एंड्रॉयड डिवाइस है, तो यहाँ पर डिसकनेक्टेड यानी कोई अकाउंट मेरे फ़ोन पर लॉगिन नहीं किया गया, यानी कोई ऐप ऐसा नहीं है जो मेरे फ़ोन को hack कर सके। तो यहाँ पर आपको डिसकनेक्टेड कर देना है, डिसकनेक्ट करके ऐप को डीएक्टिवेट और डिलीट कर देना। इससे ये होगा कि आपका phone hack नहीं होगा। तो यहाँ पर से आप चेक कर सकते हैं जितने भी ऐप्स होंगे यहाँ पर, तो सारा कुछ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ से अकाउंट भी देखने को मिल जाता है कौन कौन सा अकाउंट लॉगिन किया गया है। तो काफ़ी कमाल की सेटिंग थी गाइज, ये पूरी सेटिंग आपको कर लेना है अपने मोबाइल पर।
इससे ये होगा कि आपका अकाउंट hack नहीं होगा और कोई भी आपके फ़ोन को hack नहीं कर पाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारी सेटिंग भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर गूगल के थ्रू जाकर आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं और डायरेक्टली डिसकनेक्टेड कर सकते हैं। देख सकते हैं लिखा हुआ। अब यहाँ पर बात करते हैं गाइज अगली सेटिंग की। अब गाइज बात करते हैं अगली सेटिंग की। गाइज अब आपको सेटिंग पर आना, सेटिंग पर ढूंढना है गाइज यहाँ पर अकाउंट साइनिंग को ऑप्शंस। गाइज अकाउंट साइनिंग को ऑप्शंस चेक करना है, अकाउंट साइनिंग पर आना है गाइज। अकाउंट साइनिंग के बाद आने के बाद यहाँ पर आपको साइनिंग नाउ पर आना है गाइज। यहाँ पर साइनिंग नाउ पर आना है। इस तरीके से आपको गूगल पर जाना है, गूगल साइनिंग पर जाना है गाइज। गूगल साइनिंग पर जाने के बाद यहाँ पर जो अकाउंट यानी होंगे तो सारा आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जिन जिन अकाउंट पर आपका यानी अकाउंट hack होगा, यानी जो आपने ईमेल आईडी नहीं बनाई है, ये मान लीजिए आपने ईमेल आईडी एक बनाई, दो बनाई, ठीक है, और आप नहीं पता है आपको और आपके फ़ोन पर कोई दूसरी ईमेल आईडी शो हो रही है, तो ये मान लीजिए आपका फ़ोन पूरी तरीके से hack है। और यदि आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो तुरंत जाइए और यहाँ से मोर पर जाकर डिलीट कर सकते हैं। इससे ये होगा कि आपका phone hack होने से पूरी तरीके से बच जाएगा। तो यहाँ से सारी ईमेल आईडी आपको देखने को मिल जाएगी, किस किस फ़ोन पर आपका अकाउंट लॉगिन किया गया है, यानी आपके ईमेल लॉगिन की गई है किस मोबाइल पर और किस किस फ़ोन पर आपका अकाउंट यूज हो रहा है और किस किस ने आपके फ़ोन को hack करना है। तो यहाँ से सारा कुछ चेक कर सकते हैं गाइज। इस तरीके से आपको यहाँ से डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पर से पूरा आपके फ़ोन की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर से देख सकते हैं रिमूव अकाउंट, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। गाइज यदि ये पूरी सेटिंग आप अपने मोबाइल पर कर लेते हैं तो आपके फ़ोन पर कोई, आपके फ़ोन को कोई आदमी नहीं hack कर पाएगा, कोई बंदा नहीं hack कर पाएगा और आप अपने फ़ोन को सेफ्टी से यूज कर सकते हैं, बिल्कुल आराम से यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी और पूरा अकाउंट आपका सेफ रहेगा। गाइज ये सारी सेटिंग थी आपके अकाउंट को hack होने से बचाने की गाइज। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट में नाइस ट्रिक नाइस वीडियो जरूर लिखना।